तो भाई आज की वीडियो mr aditya tech के ऊपर होने वाली है और भाई क्या वो क्या सच्चाई है उनके कंटेंट की, क्या हकीकत है भाई, ठीक है। मैं आज आपको कंप्लीट बताने वाला हूं इस वीडियो में, वीडियो एंड तक जरूर देख लेना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है भाई इस वीडियो से। और अभी मैं सीधा आपको लैपटॉप की डिस्प्ले पर लेके चलता हूं और कंप्लीट बता देता हूं भाई। तो भाई आज मैं आपको mr aditya tech की हकीकत बताने वाला हूं भाई, क्या काला सच है भाई, वीडियो को एंड तक जरूर देख लेना। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं इनके 53.4 के सब्सक्राइबर्स हैं एंड इनकी जो चैनल की शुरुआत हुई थी भाई 2018 से हुई थी, ठीक है। और अब मैं इनको आप, आपकी ओल्डेस्ट वीडियो दिखाता हूं भाई। ओल्डेस्ट वीडियो में आप देख सकते हैं 3 साल से रेगुलर वर्क कर रहे हैं, बीच बीच में कभी कभी इन्होंने कुछ टाइम के लिए छोड़ा है, लेकिन ये रेगुलर वर्क कर रहे हैं अब तक के, ठीक है। और आप ये सबसे पहले मैं आपको एक चीज दिखाता हूं, आप यहाँ पर देखो भाई, अभी जो उन्होंने कुछ टाइम पहले जो वीडियो डाली है ये देखो आप, नहीं छोड़ूंगा मुझे कोई नहीं रोक सकता, वार्निंग, ठीक है। और यहाँ पे इस भाई का Tech Champion Support का इसने वार्निंग का लिखा हुआ है, एक एरो लगा रखा है, इधर गुस्से वाला इमोजी लगा रखा है अपने थंबनेल्स के अंदर, ठीक है। चलो मैं थंबनेल्स को आपको दिखाई देता हूँ। ये देखो भाई, भाई ये इनका थंबनेल है, नहीं छोड़ूंगा मुझे कोई रोक नहीं सकता, इधर वार्निंग और इधर गुस्सा, और यहाँ पर इन्होंने एक एरो लगा दिया। तो लोग ये सोच रहे होंगे, मतलब लोगों के अंदर एक हाइप क्रिएट हो गया होगा कि भाई किसको वार्निंग दे रहा है, इधर अपने इन्होंने गुस्से वाला चेहरा लगा दिया, इधर इसका भाई का रोते हुए का लगा दिया, ठीक है। तो लोगों के अंदर एक हाइप क्रिएट हो गया कि भाई क्यों नहीं छोड़ेगा, ऐसा क्या इसने गलती कर दी। तो मतलब आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी आ जाती है, एक मतलब आप आपके अंदर एक जिज्ञासा आ जाती है कि भाई जानना है मुझे, मतलब क्यों उसने ऐसा लिखा अपने थंबनेल्स के अंदर। तो आप लोग क्लिक करते हो और क्लिक करने के बाद आप अंदर चले जाते हो, ठीक है। तो भाई जब आप वीडियो के अंदर चले जाओगे तो आप यहाँ पर देखोगे कि भाई ये, ये भाई इनके चैनल की तारीफ कर रहे हैं बेसिकली, मतलब तारीफ क्या, ये बहुत स्मार्टली इनका रिव्यू कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है। इसके अंदर ये इतने कम सब्सक्राइबर्स और इतने ज्यादा व्यूज के बारे में बता रहे हैं, लेकिन आप लोग क्या सोच के आए हो? आप लोग तो ये सोच के आए हो ना कि भाई नहीं छोड़ूंगा, कोई रोक नहीं सकता। आपने ये देखकर क्लिक किया, लेकिन यहाँ ये भाई इनका चैनल का रिव्यू कर रहे हैं, ठीक है। और अगर जो वार्निंग वाली बात होती है, जो आप नीचे वार्निंग वाली देख सकते हैं, वार्निंग और ये एरो वगैरह जो देख, देख रहे हो आप, अगर बात ये होती तो भाई यहाँ पर इनको ये टैग ना करते। यहाँ पर आप देख सकते हैं टैग क्या हुआ है, जो कि एक क्लिक पर इनके चैनल पर लैंड हो जाते हैं। यहाँ पे इनके 45.4 के सब्सक्राइबर्स हैं। तो भाई अगर बात वार्निंग की होती तो भाई ये यहाँ पर जो टाइटल में इन्होंने लिखा हुआ है ना भाई, और इन्होंने इनको भाई को Tech Champion Support को टैग किया हुआ है, तो भाई इससे कोई तालमेल नहीं होता। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये इनके वीडियोज का रिव्यू कर रहे हैं सिर्फ कि भाई इन्होंने इतने कम सब्सक्राइबर्स में इतने ज्यादा व्यूज क्यों आ रहे हैं। बेसिकली इसके अंदर बता रहे हैं इस वीडियो के अंदर कि भाई वीडियो तो मैंने, मैंने वीडियो पूरी देखी है भाई, वीडियो के अंदर बता रहे हैं कि भाई इन्होंने ट्रेंडिंग टॉपिक्स को कवर किया है, ठीक है। क्योंकि अगर आप यूट्यूब पे ज्ञानबाजी करोगे तो भाई आपके पास व्यूज नहीं आएंगे, लेकिन इन्होंने ट्रेंडिंग टॉपिक्स पकड़े हैं इसलिए इनके इतने कम सब्सक्राइबर्स होने के बाद इतने ज्यादा व्यूज आ रहे हैं, ठीक है।
लेकिन इसके थंबनेल से कंपेयर करूं तो भाई कोई मैच नहीं होता दोस्तों, मतलब मिसलीड वाली बात हो गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरे वीडियोस के अंदर इन्होंने इनका चर्चा किया है, ठीक है। तो मैं अगर इस वीडियो से कंपेयर करूं इसको तो भाई बिल्कुल भी मैच नहीं होता, thumbnail different and videos different. Basically कहना का मतलब यही है कि जब आपके व्यूज थोड़े से डाउन हो जाते हैं तो भाई इस तरह का क्लिक बेट लोग करते हैं। लेकिन मैं भाई इनके जो कंटेंट जा रहा है मैं उसकी कोई बुराई नहीं कर रहा हूं। चलो मैं आपको एक और दिखा देता हूं अगर जो आपको इससे इससे समझ नहीं आया। यहाँ पर आप नीचे की ओर चलते हैं और मैं आपको दिखा देता हूं ये वाली वीडियो, काला सच। भाई अब junnu ki tech का और mangesh kumar का काला सच देखो, जिसमें junnu ki tech पे इन्होंने क्रॉस लगाया हुआ है और mangesh kumar पे इन्होंने राइट लगाया हुआ है और ऊपर लिख दिया काला सच और क्वेश्चन मार्क और बीच में अपने हाथ को थोड़ा सा एक गुस्से वाली गुस्से वाली फीलिंग में, ठीक है। तो भाई यहाँ पर भी मैं आपको यही कहूंगा कि भाई यहाँ पर भी इन्होंने, यहाँ पर तो इन्होंने भाई ऐसा कुछ ऐसा कर, ऐसा लिख दिया कि जो mangesh kumar के सब्सक्राइबर्स हैं एंड जो junnu ki tech के सब्सक्राइबर्स हैं वो मतलब एक जैसा मैं भी भाई इन, इन दोनों को ही सब्सक्राइबर्स हूँ भाई मैं भी, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर मैं मजबूर हो गया था क्लिक करने पर। इन्होंने भाई ऐसा कुछ लिखा हुआ है काला सच, मतलब क्रॉस एंड राइट। भाई मैंने इनकी पूरी वीडियो देखी पूरी, यहाँ पर आप देख सकते हैं इनको भी इन्होंने टैग किया हुआ है junnu ki tech एंड mangesh kumar को, ठीक है। चलो ये तो बात दूसरी, लेकिन यहाँ पर मैंने इनकी ये वाली पूरी वीडियो देखी थी भाई, पूरी वीडियो जिसको कहते हैं। मैंने सोचा कि भाई चलो देख लेता हूँ भाई इनका काला सच क्या है। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया मैंने इसके अंदर देखा कि भाई इसके अंदर तो इन, इन्होंने काला सच वो, <laughs> वो, वो बताऊं भाई काला सच क्या था। वो काला सच ये था कि भाई junnu ki tech के 1 million plus subscribers and mangesh kumar के 1 लाख प्लस सब्सक्राइबर्स, ठीक है, और व्यूज बिल्कुल सेम। ये इन्होंने काला सच बताया, मतलब बता रहे थे उनकी, इनका, मतलब कंपेयर कर रहे थे बेसिकली ये junnu ki tech को और mangesh kumar को कि भाई इतने ज्यादा सब्सक्राइबर होने के बाद इतने कम व्यूज कैसे। तो भाई वो यही था कि इन्होंने इसमें जो बताया कि junnu ki tech इसमें पहले वायरल, पहले कुछ और नीच पर वर्क करता था, अब उन्होंने नीच चेंज कर दिया तो यहाँ पर उनकी ऑडियंस बदल गई। पहले junnu ki tech टिकटॉक वाला कंटेंट डालते थे, लेकिन अब ये यूट्यूब की टिप्स वगैरह डालते हैं, इस वजह से यहाँ पर इनके इतने व्यूज नहीं आते। और जो mangesh kumar है इनके बा, इनके बारे में जो इन्होंने बताया वो यही है कि भाई ये एक निश पर टिके हुए हैं, इस वजह से इनके आज अगर जो इनकी हम कंपेयर करें व्यूज से तो भाई दोनों के लगभग इक्वल आ रहे हैं। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि भाई इस तरह से जो ये क्लिक बेट वाले थंबनेल होते हैं, जैसे मैं बर्बाद कैसे हुआ, आप यहाँ पर इस पे क्लिक करने को मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि भाई अब लोग जान रहे हैं mr aditya tech कौन है, तो लोग के अंदर एक वही होती है क्यूरियोसिटी होती है जानने की कि भाई मैं बर्बाद कैसे हुआ, चलो देख लेते हैं। तो भाई ये कहीं ना कहीं जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ आप समझ गए होंगे भाई इस वीडियो के अंदर कि अगर आप बेसिकली ज्ञान दोगे ना भाई यूट्यूब पे तो शायद आपकी वीडियोस ना चलें। और जब तक आप ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर हम बात नहीं करेंगे, जब तक हम ट्रेंडिंग टॉपिक को नहीं लेके आएंगे तो हमारे पास व्यूज़ भी नहीं आएंगे और सब्सक्राइबर्स भी नहीं आएंगे। बाकी ये काम बहुत अच्छा कर रहे हैं यार इन्होंने, क्योंकि 2018 से मेहनत कर रहे हैं तो इनको मेहनत करते करते तीन से चार साल हो गए, तो ये बहुत अच्छी बात है भाई, ठीक है। mr aditye tech आप देख सकते हैं सबका सबका बर्बादी शुरू, ठीक है, एंड यहाँ पर एंड लिख दिया और हाथ जोड़ लिए। तो भाई इस तरह के थंबनेल्स वगैरह मतलब ये सब क्लिक बेट होता है। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं अगर हमें इतना टाइम वर्क करते करते हो गया और यूट्यूब पर तीन से चार साल और हमारे पास अब तक कुछ इतना व्यूज़ आ रहे हैं ना सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं, तो भाई इन सब चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ती है काम करने की, लेकिन एक लिमिट में, यूँ नहीं कि भाई हर वीडियो में। तो दोस्तों आई होप आपके समझ में आ गया होगा कि मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं।
तो दोस्तों आई होप आपको समझ में आ गया होगा mr aditye tech क्या कर रहे हैं अपने चैनल पर भाई, जो उनके इतने अच्छे खासे व्यूज आ रहे हैं। और दोस्तों जब चैनल रन नहीं होता ना हमारा, तो भाई जब हम खूब मेहनत करते हैं व्यूज नहीं आते, तो ये इस तरह की स्ट्रेटजी अपनानी पड़ती है अपना आपको फेमस करने के लिए, अपना आपको वायरल करने के लिए। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Thank you.